हेलो गाईज दिस नेटमेस और आज का जो वीडियो है वो हिंदी में होने वाला है इसकी वजह मैं आपको बताता हूँ कैसे है कि मैंने दो या तीन दिन पहले एक पोस्ट किया था मेरे कम्यूनरी डाब में अगर आप वो देख रहे हो तो मैंने एक बैटल का सजेशन डाला जिस पर काफी पॉजिटिव रिप्लाय आये आपके साइड से तो वो बैटल मैंने आज करने का सोचा तो मैं पहले वो दो ब्लेड दिखा देता हूँ जो आज हम यह बैटल में दिखाएंगे तो पहला बैबलेड है और तीगल 145 WD जो की एक डिफेंस ताइप बैबलेड ह है और उसमें स्टामिना पोटेंशल भी है और यह बैबलेड सुबा सा के पास देखा जाता है मेटल फाइट में और दूसरा जो बैबलेड है वो रेगिल 100 RSF है जो की एक रबर टिफ फीचर करता है और यह बैबलेड शायद ही आज लोगों को याद होगा कि वहाँ पे एक ऐग फैमेली थी मेटल फाइट में गार्सिया फैमेली करके जो डोटके के गुंडे थे अडख़ एक्चपे और ंका जो लीडर था अर्गो उनका यह बैबलेड था अरको गार्सिया उनका यह बैबलेड था रेगिल 100 RSF जो की एक हैं टोर्नामेंट में उनका फाइट हुआ तो वही fight हम आज recreate करने वाले है obviously हम 20 तो नहीं दिखा सकते but वो fight हम ज़रूर recreate करेंगे और आज का video जो हिंदी में हो रहा है उसका कारण यह है कि बेवलेड मेटल fight यह इंडिया में बहुत ही popular हुआ था क्योंकि इसके जो बेवलेड्स थे लगबख फैंटम हो रहा है और यह सब बेवलेड्स भी हमें इंडिया में देखने को मिले थे और हम purchase कर पा रहे थे एक affordable rate में तो इसके लिए आज का video यह है हिंदी में होने वाला है so that बहुत सारे इंडियान फैंस connect कर सके so चलो बिना किसी देरी के हम battle को शुरू करते है जैसे कि आपने देखा Earth Eagle एक WD tip feature करता है तो इसका stamina obviously जादा है और one on one battles में जैसे कि दोनों भी बेवलेड्स में ही launch करने वाला हूँ तो obviously जिसका stamina जादा है उसको हम पहले launch करेंगे और फिर मैं रेगिल को launch करूँगा तो launchers मैं set कर लेता हूँ दोनों भी string launchers मैं use कर रहा हूँ 3, 2, 1, go to Metal fight के Beyblades आज के time में जब मैंने burst and all को इतना जादा मेरे channel पे feature किया है काफी मुझे छोटे लगते है टककर बहुत कम होरी एक्चली दोनों भी एक defensive approach के Beyblades है और अर्थीगल के पास stamina का advantage बहुत जादा है तो अगर रेगिल कुछ impact create कर पाए तो ही वरना या फिर disbalance कर पाए वरना रेगिल कोई हार निश्चित है ओहो हो ओके तो disbalance चालू हो चुका है रेगिल उनके track की वज़े से नीचे घुस गए थे अर्थीगल के बट at the same time अर्थीगल ने counter करके उन्हें घिरा दिया तो एक point अर्थीगल को जाता है second round three two one go shoot ओहो पडिया clean knockout है ये रेगिल के तरफ से हाला कि tip ये defense type है पर rubber tip होने क्या ये like rubber tip है तो फिर stadium पर जो grip बनती है इसकी बहुत ही शांदार होती है इसकी वज़े से वो ये knockout perform कर पाए और ये score बरावरी का हो गया है अब so चलिए अब हम next round की और बढ़ते है three two one go shoot अगर contact हो जाता है वापस तो god तो सरा सर सेकेंड टाइम रेगिल ने ये कर दिकाया है तो ये काफी controlled attack था मेरे साइड से रेगिल के time पर तो अब हम और तीकल के लिए एक छोड़ी से ट्रिक यूज करेंगे हमें मालूम है अरतिकल का stamina जादा है तो उसे बस attacks को avoid करना है इस हद तक की रेगिल थप जार तो काफी अच्छा है और तीकल को मैंने slow launch किया था so that जो impact creator उसके ज़िए से अरतिकल जादा बाहर ना उड़े देखते हैं क्या यह ट्रिक काम लाती है और डेफिनेटली कमेंट सेक्षन में आप बोलना क्योंकि यह फर्स टाइम है मैंने हिंदी में commentary और ट्राइ की है तो अगर आपको पसंद आती है तो जरूर आप मुझे कमेंट सेक्षन में बदा सकते हो या आपको कोई improvement चाहिए तो और वैसे मैं next video में definitely try करूंगा तो yes यह trick काम कर गई और अर्थीगल ने second point जीत लिया है तो finally score यह tie हो चुका है बापस 321 और एगिल को स्टेडियम के बाहर गिरा गया है बट सेल्फ के होता तो फिर हम point नहीं award करेंगे oh my god अभी self क्यों नहीं था contact काफी तकड़ा था और रेगिल स्टेडियम के बाहर उड़ गया है और अर्थीगल को एक lead मिल गई है तो हम continue करते है first to five काई की जीते का अगर अर्थीगल अभी यह point छीन लेता है तो फिर उसके पास दो points की lead हो जाएगी जो कि काफी अच्छा है और रेगिल पर प्रेशर बढ़ जाएगा बर्स के comparison में यह वेवलेट्स काफी छोटे है साइज में वेट में भी मेटल फाइट के वेवलेट्स काफी हद तक अभी के वर्स वेवलेट्स से लाइटर है तो काफी डिफरेंट फील हो रहा है इनलक्चिल लांच करने को और और तीगल इसी के साथ और एक point जीत लेता है और और तीगल का score है 4 और रेगिल का 2 तो चलिए शायद ही यह final round हो और यह final round ही था रेगिल स्टेडियम के बहार उड़के आपको आवाज आई होगी वो बेड के नीचे चला गया तो और तीगल फाइनली यह battle जीत जाता है और जैसे कि anime भी हमने देखा था और तीगल जो कि सुबासा का वेवलेड है एक special अगर आपको मेटल फाइड वेवलेड के और कंटेंट्स देखने हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली बता दीजिए और आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद